नमस्कार दोस्तों, आज के इस खूबसूरत दिन में मैं आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, one of the best analysis अगर आप मिस करना अफोर्ड कर सकते हैं तभी आप मेरी किसी वीडियो को मिस किया कीजिए, वरना आप इन्हें प्रायोरिटीज़ में रखिए। मेरी पूरी कोशिश होती है कि जिन चीज़ों को मैं देख रहा होता हूँ वो मैं आपको दिखा सकूँ, वो डेटा जो मैं रीड कर रहा होता हूँ वो डेटा आपके सामने जैसा मैं रीड कर रहा होता हूँ वैसा आपके सामने पेश कर सकूँ। दोस्तों, कल की एनालिसिस को अगर आप देखकर चलोगे तो वहाँ मैंने आपके साथ डिस्कशन किया था कप विद हैंडल पैटर्न का। दोस्तों, कप हमारा बन चुका था, कप हमारा बन चुका था और हैंडल हमारा तैयार हो गया। दोस्तों, मैं आपसे बार बार एक ही चीज़ समझाने की कोशिश करता हूँ कि कोई ना कोई कनेक्शन है हमारा और आपका। जब भी कभी मैं आपके साथ में अपना डेटा रख के चलता हूँ तो कुछ ना कुछ बेस्ट निकल कर आ ही जाता है। दोस्तों, अगर हम इसको देख कर चलते हैं तो आज की जो कैंडल है एक बुलिश मारूबोजू कैंडल को खाने वाली एक परफेक्ट बियरिश मारूबोजू कैंडल है। 16,600 से मार्केट ने अभी इस समय पर रेजिस्टेंस फेस किया, लेकिन अगर मैं यहाँ पर देख के चलता हूँ एक बड़े सिनेरियो में तो यहाँ पर एक नीचे से एक जो एक उठते हुई मार्केट ऊपर की तरफ आती है, ये बनता था आपके पास में कप और यहाँ कप के अंदर ये बना आपके पास में हैंडल। दोस्तों, अब कप विद हैंडल पैटर्न आगे किस तरीके के नक्शे कदम पर देखकर चलेगा, इसके लिए हमें समझना पड़ेगा कि आज ऐसे कौन से स्टॉक्स थे, ग्लोबल मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहे थे या अभी कर रहे हैं। दोस्तों, मैं नौ बज के चौदह मिनट पर ये एनालिसिस आपके साथ कर कर चल रहा हूँ और मेरी पूरी कोशिश है कि मैं जो सटीक डेटा है वो आप तक पहुंचा पाऊं। तो दोस्तों, रात के नौ बज के चौदह मिनट पर SGx Nifty लाइव सोलह हज़ार चार सौ छप्पन पर पिछले दिन की कैंडल का जो ओपनिंग प्राइस है उसके बिल्कुल पास में इस समय पर सत्रह पाँच सौ के नीचे SGx Nifty है। दोस्तों, मार्केट गैप अप खुला, गैप अप खुलने के बाद राइज करता है और उसके बाद SGx Nifty में ये जो सेलिंग है ये सेलिंग थमने का नाम नहीं ले रही और सोलह हज़ार चार सौ तिरपन या चौवन तक मार्केट अभी इस समय पर पहुंच चुका है। देखो दोस्तों, मार्केट के अंदर मेरी कोई भी पोजीशन निफ्टी के अंदर नहीं है और हाँ, हमने अपने क्लाइंट्स को जरूर कुछ पोजीशंस को सजेस्ट कर रखा है कि डेटा के एनालिसिस के हिसाब से, स्ट्रेटजीज के अकॉर्डिंग उन्होंने मार्केट में अपनी कुछ पोजीशंस को ज़रूर क्रिएट कर रखा होगा और हो सकता है कि आप लोग भी मेरे एनालिसिस को समझने के बाद हो सकता है आप भी अपना कोई व्यू बना पाते होगे। पर मैं आपसे एक ही बात कहना चाहता हूँ, मैं एक इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र नहीं हूँ। आप मार्केट में कोई भी निवेश करने के लिए जाएँ तो आप अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र से परामर्श करने के बाद ही निवेश करें। दोस्तों, अगर इस समय पर इनिशियल एवरेज डाउ को देखा जाए जो कि कल तैंतीस दो सौ के पास में था, आज ये नीचे की तरफ खुला है, लेकिन नीचे गिरते हुए पर तैंतीस हज़ार से नीचे आते समय पर इसकी सारी की सारी सेलिंग एब्जॉर्ब हो गई है। तो दोस्तों, एक ही बात यहाँ पर समझ में आती है कि डाउ जोन्स के अंदर एक बुलिश पैटर्न मिला, नीचे आप कैसे पिछले दिन की क्लोजिंग से ये ऊपर की तरफ उठता हुआ स्टार्ट हुआ और बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है कि हो सकता है कि ये आपके पास में डाउ जोन्स एक हैमर भी क्रिएट कर दे, ये भी पॉसिबिलिटी बनती है। दोस्तों, पाँच दिन का मूविंग एवरेज सौ दिन के मूविंग बीस दिन के मूविंग एवरेज को क्रॉस कर चुका है।
यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि हमारा वो जो बीस पाँच दिन का मूविंग एवरेज है ये तो कॉन्टिन्यूसली अपसाइड है, लेकिन ये जो हमारा 20 दिन का मूविंग एवरेज है अभी इसके ऊपर फ़र्क पड़ना शुरू नहीं हुआ, ये अभी फ्लैट भी नहीं हुआ है। तो ये अभी अगर आप इसको देखेंगे तो इसकी स्लोप है डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो ये मेरे पास में अगर एक्सिस है, मैं इसको हॉरिजॉन्टल लेके चलता हूँ, सोलह हज़ार दो सौ उनसठ पर अगर मैं इसको हॉरिजॉन्टल लेके चलता हूँ तो दोस्तों ये स्लोप आप देख सकते हैं कि डाउनवर्ड है, मतलब 20 दिन के ट्रेंड के अंदर अभी कोई बदलाव नहीं आया है। ये 20 दिन का ट्रेंड पहले आपके इसमें अभी फ्लैट होगा, अगर ये फ्लैट होगा तो ये आपका सोलह दो सौ उनसठ के पैरेलल लाइन बनेगी और फिर उसके बाद इसके अंदर कोई चेंज आएगा। लेकिन यही चीज़ अगर आप देखेंगे डाउ जोन्स को, तो डाउ जोन्स का हम लोग जो 20 दिन का मूविंग एवरेज देख रहे हैं वो अभी इस समय पर बिल्कुल फ्लैट हो चुका है और ये जो सिंगा और ये जो 5 डेज का मूविंग एवरेज है ये इसको क्रॉस कर चुका है। मार्केट में प्राइस इसी जगह से सपोर्ट लेकर, मतलब 5 डेज के मूविंग एवरेज से सपोर्ट लेकर पिछले दिन की कैंडल के लो के पास से रिकवर होता है और तैंतीस हज़ार सोलह के पास में पहुंच चुका है। तो दोस्तों ये एक मिसमैच है डाउ जोन्स का और निफ्टी 50 सिंगापुर का। दोस्तों अगर आप थोड़ा सा समझ के चलो तो सिंगापुर निफ्टी को रात की रानी कहा जाता है। ये ग्लोबल मार्केट के इफेक्ट को ही ये दर्शाने की कोशिश करता है, रीड करने की कोशिश करता है। दोस्तों अभी इस समय पर हम लोग देख रहे हैं कि सोलह हज़ार चार सौ तिरसठ के पास में ये कॉन्टिन्यूसली यहाँ से वापस एक इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहा है, एक सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। तो ये बड़े इंपॉर्टेंट लेवल इस समय पर मार्केट के लिए बन जाते हैं इस समय पर कि सिंगापुर निफ्टी को देखते हुए। दोस्तों आज अगली जो बड़ी चौंकाने वाली खबर है उसकी तरफ मैं आपका ध्यान लेकर चलना चाहूँगा। दोस्तों देखो, समझने वाली बात यह है, इतनी बड़ी बाइंग, दोस्तों आप ये देखिए, ये है नॉर्मल डीआईएस की बाइंग, नॉर्मल पोजीशन जो उन्होंने मार्केट के अंदर अपनी ओपन की है और जिन पोजीशंस को डीआईएस ने आज क्लोज किया है। तो आज डीआईएस ने आठ हज़ार छह सौ बीस, आठ हज़ार छह सौ बीस करोड़ के आसपास की अपनी पोजीशंस को मार्केट के अंदर ओपन किया और छह हज़ार सात सौ पचहत्तर पॉइंट इकतीस करोड़ के आसपास अपनी इन पोजीशंस को क्लोज किया। और दोस्तों नेट ये आपके पास में अट्ठारह सौ पैंतालीस पॉइंट पंद्रह करोड़ के नेट बायर बनकर मार्केट के अंदर आज के डेट में डीआई जाते हैं। अब इसकी जगह पर देखिए इसका छह गुना अप्रोक्सीमेट, देखिए इसका तकरीबन सात गुना, आठ गुना। तो दोस्तों आप ये देखिए आज एफ आईज ने पैंतालीस हजार सात सौ सैंतीस पॉइंट छियानवे करोड़ की कुछ पोजीशंस को ओपन किया है और दोस्तों छियालीस हजार सात सौ इकतालीस पॉइंट बावन करोड़ की कुछ पोजीशंस को क्लोज किया है। तो दोस्तों एक बहुत बड़ा, आप समझिएगा, एक बहुत बड़ी वैल्यूज को इन्होंने सेल किया, मतलब उनको ऐसा लगता होगा कि यहाँ पर वो अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, तो यहाँ पर उन्होंने एक बड़ी पोजीशंस को अपनी क्लोज किया और कुछ बड़ी पोजीशंस को यहाँ पर उन्होंने अपनी ओपन किया जो बहुत बड़ी है। इनका साइज बहुत बड़ा है, जो देखकर आपको दिख रहा है कि ये नॉर्मल साइज नहीं है। और अभी इस समय पर एक हजार तीन पॉइंट पाँच छः। तो देखिएगा वॉल्यूम समझिए कि एक हज़ार तीन पॉइंट पाँच छः करोड़ की नेट प्रॉफिट करोड़ की नेट प्रॉफिट को बुक कर कर एफ I इस समय पर अपने घर पर लेकर जा पाए। दोस्तों यहीं अगर मैं निफ्टी फिफ्टी के मैप पर मैं आपको लेकर जाता हूं तो पिछले कई दिनों से हम लोग देख रहे थे कि ये ओएनजीसी जो नीचे गिरा पड़ा था, आज इस ओएनजीसी ने लीड किया है। ये पाँच परसेंट आपके पास में अब चल रहा है एक सौ इक्यावन पॉइंट दो पाँच। तो आप ये समझ सकते हो कि मार्केट में किस तरीके से मार्केट में उछल कूद चल रही है और मार्केट में हर डाउन स्विंग पर, हर डाउन स्विंग पर कोई एक्यूमुलेट कर रहा है और हर अप स्विंग पर कोई इनको सेल करके चल रहा है। तो इसका मतलब मार्केट के अंदर कुछ ऐसा बना हुआ है कि मार्केट के अंदर स्विंग ट्रेडर्स इस समय पर सबसे ज्यादा एक्टिव हैं। दोस्तों आज के मार्केट के लीडर्स हैं ओएनजीसी, एमएनएम और एनटीपीसी, जो आज के मार्केट के लीडर्स हैं। यहीं अगर हम आज के मार्केट के टॉप लूजर्स की बात करें तो देखकर बड़ी हैरानी होगी आपको भी कि HDFC, Kotak Mahindra bank और सन फार्मा। दोस्तों कॉन्टिन्यूसली हम यहाँ पर देख रहे हैं कि लगातार ये हमारे पास में रेड है। दोस्तों कोटक महिंद्रा बैंक, सन फार्मा और एचडीएफसी के अंदर इस समय पर बनी हुई है रेड कैंडल्स और ये मार्केट के अंदर ढाई परसेंट, साढ़े सवा तीन परसेंट और तकरीबन तीन परसेंट के आसपास यहाँ पर मार्केट में अभी इस समय पर डाउन है। दोस्तों आज की हमारी जो पोजीशंस हैं, देखो दोस्तों मैं मार्केट को बहुत क्लोजली रीड करके चलता हूँ। हमारा नया बैच भी स्टार्ट हुआ है जून, जुलाई और अगस्त के लिए। दोस्तों हमने हमारे क्लाइंट्स को किसी तरीके की किसी पोजीशन को क्लोज करने की कोई रिकमेंडेशन आज हमने नहीं दी, क्योंकि रीज़न बहुत सिंपल सा था। हमारी पोजीशन हैज है, हमारी पोजीशंस बैलेंस्ड हैं और हम क्यों अपनी पोजीशन से उस समय पर एग्जिट करें जब वो मैच्योर हो चुकी हैं। तो दोस्तों कल है वेडनेसडे और परसों है वीकली एक्सपायरी, तो हमने अपनी किसी भी पोजीशन को आज क्लोज नहीं किया। हमारी पोजीशन बिल्कुल हैज है। इकतीस पाँच दो हज़ार बाईस कि आज की इस डेट में, अभी आज की डेट में हमने अपनी किसी पोजीशन को क्लोज नहीं किया है। और जहां तक मेरे को मेरे क्लाइंट्स ने अपडेट किए हैं अपने ओपन और क्लोज पोजीशंस, उन्होंने भी अपनी पोजीशन को क्लोज नहीं किया, मतलब हमारी रिकमेंडेशन में भी क्लोज नहीं था और उन्होंने भी क्लोज अभी नहीं किया है। तो दोस्तों उम्मीद करके चलता हूँ ये एनालिसिस आपको काफ़ी पसंद आया होगा। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से मैं आप तक अपने उस डेटा को, मतलब कॉम्प्लेक्स डेटा को लेकर आने की कोशिश करता हूँ। ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और आपके जो कमेंट्स होते हैं वो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। दोस्तों कुछ लोग मुझसे किसी बात पर नाराज़ भी हो सकते हैं, पर देखो यार एक सिंपल सी बात मैं आपसे हमेशा कहना चाहूँगा, आपको आपकी पसंद का डेटा कहीं ना कहीं से एसेस करने का मौका मिलता भी है। तो बस अगर आपके अंदर कुछ पॉजिटिविटी है तो इस चैनल पर ऐड कीजिए। अगर आप।